Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूं, देखिए फिर से वही इंपॉर्टेंट स्टॉक आपके सामने। टारगेट पचास हजार प्लस का इसने हमारा पूरा किया था। जो अचीवमेंट के लिए टारगेट रखा गया था वो बहुत ही प्यार से, बहुत ही आराम से कुछ ही महीनों के अंदर, मैं कहूंगा नहीं कुछ ही हफ्तों के अंदर पूरा कर लिया था। लेकिन ये स्टॉक के ऊपर हम क्यों आए? अभी एक व्यूअर का कमेंट आया था, इस स्टॉक को कवर कीजिए, एक बार फिर से देखिए। तो हमने कहा एक वीडियो इसके ऊपर क्रिएट करते हैं कि कैसी सिचुएशन बन रही है और पिछली बार से हम क्या सीखा, क्या वही तरीके की सिचुएशन फिर से आ सकती है। साथ के साथ एक इंपॉर्टेंट लर्निंग और मिलने वाली है, ब्रेकआउट ट्रेडिंग और स्विंग ट्रेडिंग का डिफरेंस, जो कि बहुत ज्यादा फायदा किसमें होता है, रिस्क कम किसमें होता है, उन सारी बातों को। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। अब इस स्टॉक को तसल्ली से देखिए, ध्यान से देखिए। ये स्टॉक कोई और नहीं, ये है auto Honeywell automation India limited. ये स्टॉक आपके सामने हम क्यों लेके आए हैं आज की डेट में? अगर आप देखोगे तो करंट प्राइस बयालीस हज़ार का चल रहा है और सैंतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बढ़िया शेयर है, उधार मुक्त शेयर है। और खास करके आपको पता होगा इंडस्ट्रियल automation, artificial intelligence, हम बात करते हैं इन बड़े बड़े टर्म्स की, ये टेक्नोलॉजी वाले टर्म्स भैया। आज इंडस्ट्रियल AUTOMATION आप देखते होंगे यार, हर चीज ऑटोमेट हो रही है। लोग अपना समय बचाना चाहते हैं, एफिशिएंसी बढ़ाना चाहते हैं, प्रोडक्टिविटी बढ़ाना चाहते हैं, कम समय में ज्यादा काम, समझ रहे हो आप, और सटीक काम, ताकि ह्यूमन एरर बार बार नहीं फेस करने पड़े, जिसकी वजह से नुकसान नहीं हो। इस सारे इसके फायदे हैं। इंडस्ट्रियल AUTOMATION, artificial intelligence, तो Honeywell Automation उसी के काम करता है। तो अब बात करते हैं Honeywell Automation India लिमिटेड की। अब इस स्टॉक को अगर आप देखोगे, आप कहोगे यार ये स्टॉक तो बहुत ही महंगा स्टॉक है, तो इसे एक शेयर भी इसका नहीं खरीद पाएंगे, क्योंकि भाई ये स्टॉक महंगा आपको इसीलिए लग रहा है क्योंकि कभी स्प्लिट हुआ ही नहीं, जब तक भागा भागते रहा। आप देखोगे डेट फ्री शेयर है, प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स ग्रोथ बहुत ही जबरदस्त है। देखिए रेवेन्यू ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ, मतलब क्वालिटी वाला शेयर है, तो इसीलिए लोग इसमें इन्वेस्ट करने से डरते नहीं। लेकिन मैं आपको कहूंगा शेयर कितना भी अच्छा क्यों ना हो, कितना भी बुरा क्यों ना हो, जब आपको खरीदारी करनी है ना तो रिस्क मैनेजमेंट के साथ खरीदिए। आपको ये पता होना चाहिए मैं अब खरीद रहा हूं, अब खरीद रहा हूं तो क्यों खरीद रहा हूं, अगर अब खरीद रहा हूं, अगर चीजें मेरी सोच के अगेंस्ट चली गई तो मैं कब निकलूंगा। खरीद तो मैं अब रहा हूं लेकिन निकलूंगा कब, कितना लॉस मैं अफोर्ड कर सकता हूं, मेरी जेब में कितनी क्षमता है कि मैं यहां पे इतना लॉस इस स्टॉक में अफोर्ड कर सकता हूं। अगर लॉस आपकी, याद रखें इस, इस टर्मिनोलॉजी को, अगर लॉस आपकी अफोर्डेबिलिटी ब्रैकेट से बाहर निकलता है तो मतलब आप क्या करोगे, either you will reduce your position size और you will avoid the trade और अवॉइड the stock. बिल्कुल सिंपल रखना है, clear cut, nothing complicated, keep it so simple. अब आपको गया ये तो बहुत ही अच्छी बात है। अब इस स्टॉक को हमने स्टार्टिंग में इसका टारगेट रखा था, देखिए मैं अभी फिर से रिपीट करूंगा, हमने इसका टारगेट रखा था जनवरी तीन का ये वीडियो है, आप क्लियरली देख सकते हो कब का है, जनवरी थ्री का video, target fifty thousand plus. क्या अचीव हुआ ये, कितने टाइम में अचीव हुआ, क्यों हमने इसको टारगेट रखा, क्या फिर से इन्वेस्टमेंट का मौका मिल रहा है, ये सारी चीजों को आप खुद ही देखोगे अभी जब आप इसके प्राइस एक्शन की एनालिसिस में जाओगे। Honeywell Automation, अब देखिए जब भी हम आपके लिए कोई भी स्टॉक लेके आते हैं तो कोशिश करते हैं उसको, जनरली हम आपके लिए मंथली और वीकली और डेली टाइम फ्रेम वाले स्टॉक्स लेके आते हैं ताकि जिनमें चांसेस बहुत बढ़िया होते हैं गेन के, और उसमें जो समझाने की आपको कोशिश करते हैं और वो होता है बहुत ही सिंपल इंपल्स करेक्शन, इंपल्स का सीक्वेंस, कोई फॉर्मूला नहीं, कोई हिडन स्ट्रेटेजी नहीं, बिल्कुल बेसिक्स के साथ काम करते हैं। और आप देखिए जब लास्ट टाइम पे वीडियो लेके आए थे ब्रेकआउट के लिए लेके आए थे, यानी कि जनवरी में ये ब्रेकआउट था, एक इंपॉर्टेंट लेवल इसका पार हो रहा था और हमें यहाँ पे कंसोलिडेशन मिला, और इसीलिए हम आपके लिए थर्टी एट थाउजेंड के लेवल पे वीडियो लेके आए थे, जो कि अभी आपने पिछले वाले जो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे देंगे और ऊपर आई बटन पे भी देख सकते हो। तो यहाँ पे जो टारगेट था वो टारगेट जो इस स्टॉक में था, Honeywell Automation stock है फिफ्टी थाउजेंड का, और इसने ये फिफ्टी थाउजेंड का लेवल बहुत इजीली दो से तीन महीने के अंदर अचीव कर दिया, जो कि आपका परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट होता है वो पच्चीस परसेंट के अराउंड आपको गया। ये तो बहुत ही अच्छी बात है, पच्चीस परसेंट तीस परसेंट अगर इतना बड़ा स्टॉक आपको दे रहा है, that is amazing. But इस स्टॉक में अभी मैं कुछ और इंपॉर्टेंट बात बताने जा रहा हूं। देखिए अब तक तो जो था ठीक था, लेकिन अब देखिए, ये देखिए ये कैंडल आप देख रहे हो पिछले महीने की, इसका हाई पार होते हुए देख रहे हो, आप कहोगे हाँ यार ये तो फिर अगली स्विंग स्टार्ट हो रही है। देखिए मेरे हिसाब से, मैं अगर आपको पर्सनल बताऊं तो जो स्विंग ट्रेड और ब्रेकआउट ट्रेड की बात करते हैं, अगर किसी सिंगल टाइम फ्रेम की मैं बात कर रहा हूं अभी छोटे टाइम फ्रेम नहीं, तो मुझे ये वाली ट्रेड ज्यादा बेटर लगती है, क्योंकि यहां पे बहुत कम रिस्क होता है, यानी कि स्विंग को पकड़ना इस लेवल पे और जो ब्रेकआउट को ट्रेड करेंगे यानी कि इसके पिछले हाई को पार करेंगे, ये ट्रेड भी इसके लिए आपको इसके नियर कंसोलिडेशन चाहिए, पुल बैक चाहिए, तो आपको ज्यादा बेटर वो लगेगी। तो ब्रेकआउट सक्सेसफुल होने के जो चांसेस हैं उसको आपको बढ़ाना पड़ेगा। कैसे, वहां पे देख के कि ब्रेकआउट के नियर कंसोलिडेशन हो रही है कि नहीं हो रही है। कंसोलिडेशन हो रही है तो छोटे टाइम फ्रेम पे कहीं ना कहीं वो एक इंपल्स के बाद करेक्शन बनाता हुआ या पुल बैक का वाला इंपल्स जो करेक्शन बनेगा वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो वहां पे भी यानी कि आप ब्रेकआउट को तो प्ले कर रहे हो, बट कहीं ना कहीं आप छोटे टाइम फ्रेम की स्विंग को प्ले कर रहे हो। तो इसीलिए स्विंग मुझे ज्यादा पसंद है ब्रेकआउट से, क्योंकि ब्रेकआउट के अंदर भी मैं किसको तलाश रहा हूं, स्विंग को। अब आप कहोगे वाह ये तो मजे आ गए, ये तो वसीम अकरम बन गए जी स्विंग बॉलर। ये देखिए अब इसकी बात करते हैं। देखिए अब मैं आपको छोटे टाइम फ्रेम पे लेके चलूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट हाई मोमेंटम एरिया sixty के नियर सपोर्ट लेने की कोशिश है, मंथली स्विंग अगेन स्टार्ट हो सकती है और इसीलिए ये वीडियो आपके सामने लेके आए हैं। अब जरा सा और पहले जाते हैं। देखिए अगर आप लास्ट टाइम की स्विंग की बात करो, हम तो आपके लिए बहुत लेट वीडियो लेके आए थे, हम आपके लिए इस रेंज के लिए वीडियो लेके आए थे, क्योंकि यहाँ पे हमको ब्रेकआउट के बाद ये कंसोलिडेशन, ब्रेकआउट के नियर ये कंसोलिडेशन देखने को मिला था। इसीलिए यानी कि एक rally correction in the form of consolidation और दूसरी रैली, इस पार्ट के लिए वो वीडियो था आपका। और टारगेट कितना था, पचास हजार के अराउंड, बिल्कुल सेट हिट हुआ टारगेट। और प्रॉफिट बुकिंग देखिए, अब अब आप सोच रहे होंगे यार आपने पचास हजार का टारगेट रखा और पचास हजार पे ही इतना बड़ा वॉल्यूम देखने को मिला प्रॉफिट बुकिंग का। देख रहे हो अब आप, भाई डेफिनेटली जिसने भी पैसा लगाया वो चाहेगा मैं प्रॉफिट बुक करूं, और कई लोग नए लोग होंगे वो यहाँ पे खरीदारी की सोचेंगे। सोचिए मूविंग एवरेज से कितनी दूरी है, सो the risk is और खतरनाक। तो रिस्क बड़ा है तो भी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे बनती बनती है, फ्रेश एंट्री अवॉइड। हाँ आप ये भी कर सकते थे कि थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लिया, कुछ छोड़ दिया, सेवेंटी फाइव बुक कर लिया, कुछ छोड़ दिया। That is कि आप अपने प्रॉफिट को बढ़ाने के लिए प्रॉफिट को दांव पे लगा रहे हो, बचे हुए प्रॉफिट को दांव पे लगा रहे हो। अब ये लेवल, लेकिन मुझे जो पसंदीदा लेवल लगता है ना वो ये लेवल लगता है जहां पे स्विंग स्टार्ट होती है, यानी कि मंथली स्विंग इस एरिया में स्टार्ट हो रही थी। ये पहली करेक्शन थी, इंपल्स बना, करेक्शन बना और ये वाला करेक्शन रिजॉल्व हो रहा था। तो यहां से लेके अगर आप देखोगे तो थर्टी थाउजेंड से फिफ्टी थाउजेंड यानी कि ऑलमोस्ट बीस हजार रुपए का गेन इसमें आपने इस पार्ट को प्ले किया। तो you should know about what you are playing. अब मैं आपके लिए इसी पार्ट को थोड़ा सा और आसान कर देता हूं करंट सिचुएशन में। जैसे कि हमने कहा भाई स्विंग स्टार्ट हो रही है, तो ये आपका swing low, this is swing high. आप देख रहे हो ना ये स्विंग लो स्विंग हाई, इसीलिए मैंने ये पॉइंटर यहाँ पे लगाया है, स्विंग लो स्विंग हाई। अब आप देखोगे हाँ भाई फिर से क्या बनाएगा ये, आप देख रहे हो यहाँ पे swing low swing high swing low धूम, स्विंग हाई स्विंग लो, इस तरीके से यहाँ पे बनेगा। आपको कैंडल देखते हुए मिलेगी, स्विंग लो जैसे बनेगा हायर लो, फिर आएगा ढूम, आपको गए वाह मजा आ गया। तो तैयार रहें, मौके बनेंगे। और साथ के साथ आ, मैं कहूंगा कि इसको छोटे टाइम फ्रेम पे और देखा जाए, और वो छोटा टाइम फ्रेम हमारे पास डेली होता है। इस लेवल की आर एस आई को भी देखते हैं। लास्ट टाइम पे अगर आप देखोगे तो कैसी सिचुएशन बनी थी, बिल्कुल इन लेवल्स तक गया था, आर एस आई ने हाई बनाया, हायर लो बनाया, सीधे गया। देखिए हाई बनाया है, हायर लो बनाने की कोशिश कर रहा है यहाँ पे, फिर जाएगा, क्योंकि जब हायर लो बनाएगा तो क्या बनाएगा यहाँ पे, स्विंग लो, समझ रहे हो, स्विंग लो स्विंग हाई, जिनको हम जॉइंट्स कहते हैं। देखिए और इंपॉर्टेंट पार्ट अब लेके चलूंगा छोटे टाइम फ्रेम पे, छोटा टाइम फ्रेम मिस मत करना, डेली टाइम फ्रेम बहुत इंपॉर्टेंट और है। जैसे कि मैं आपको कह रहा था कि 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 बिल्कुल जड़ से जब आप पकड़ते हो मूविंग एवरेज से बिल्कुल नजदीक, तो प्रॉफिट में धमाका, रिस्क ना के बराबर। अब ये देखिए बिल्कुल बुलिश क्रॉस के जस्ट बाद की ये करेक्शन है, उसके बाद देखिए जबरदस्त। और हम कहां पे लेके आए थे आपके लिए इस लेवल पे, यानी कि जनवरी की जस्ट स्टार्टिंग पे ये वो लेवल था थर्टी एट थाउजेंड का। उसके बाद भी क्या रन दिया इसने, ब्रेकआउट के बाद एक पुल बैक दिया, यानी कि एक अगली स्विंग स्टार्ट हुई यहाँ पे देखिए, और इसने ये हमारा रन दिया। आपको कि वाह मजा आ गया। और बुकिंग देखिए, प्रॉफिट बुकिंग देखिए, पीक बिल्कुल पीक, और ये देखिए वॉल्यूम, आप कहोगे यार ये तो बड़ा खतरनाक पीक पे इतना खतरनाक वॉल्यूम बना है कि भैया आप कहोगे देख देख सकते हो आप ये सारी चीजें पीक पे प्रॉफिट बुकिंग, मतलब ये आपको समझ जाना चाहिए कि दूरी हो गई है तो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। जिन लोगों ने यहाँ थर्टी थाउजेंड पे इन्वेस्ट किया होगा definitely they will book something, something के बजाय यहाँ बहुत अच्छा खासा उन्होंने बुकिंग कर लिया। Now see and this level, bullish cross correction, bullish cross correction. अब एक और इंपॉर्टेंट पार्ट आपके लिए लेके आऊंगा, that is R S I. R S I में पहली कैसी सिचुएशन थी और अब कैसी सिचुएशन है। एम ए सी डी को भी देखेंगे, आर एस आई को भी देखेंगे। करेक्शन की वजह से M A C D centre line से बिलो चला गया था, सेंटर लाइन से ऊपर आया, करेक्शन दी। करेक्शन की वजह से M A C D centre line से बिलो गया है, this is daily time frame, centre line से ऊपर आया है, करेक्शन दी, करेक्शन रिजॉल्व हुई, बड़ा धमाका हुआ। करेक्शन रिजॉल्व होने का भी इंतजार करना पड़ेगा क्योंकि अभी रिजॉल्व नहीं हुआ है। It means we just have to wait कि ये लेवल यहां पे क्रॉस हो जाए। जैसे कि इस लेवल पे आप देख सकते हो, जब करेक्शन यहाँ पे रिजॉल्व हुई बुलिश क्रॉस के बाद वाली, आर एस आई कहां गया, सिक्सटी के पार गया, तो इंतजार होगा आर एस आई वापस सुपर मोमेंटम एरिया में जाए, थोड़ी सी करेक्शन दे दे, मजा आ जाए। आर एस आई ऊपर गया, थोड़ी सी करेक्शन दी, यानी कि ये वाली करेक्शन, मजा आया कि नहीं आया। उसके बाद हुआ बिल्कुल सुपर कॉन्फिडेंस वाला ट्रेड फिर बन जाता है, फिर देखिए धमाका ही धमाका। तो देख रहे हैं इस पार्ट को, तो कैसे हम रिलेट करते हैं पास्ट की लर्निंग से अभी की लर्निंग। और जब ये रिजॉल्व होगा तो ये आपका स्टॉप लॉस, यानी कि पहले ही पता है आपको कि कितना मैक्सिमम लॉस होगा अगर आपको चीजें अगेंस्ट होती है। तो this is the most important part of any investment in stock market. बल्कि रिस्क मैनेजमेंट तो स्टॉक मार्केट ही नहीं बल्कि लाइफ में भी आप रिस्क मैनेजमेंट के लिए देखिए, मेडिकल के लिए आप इंश्योरेंस लेते हो, टर्म इंश्योरेंस लेते हो, नॉर्मली किसी और प्रोजेक्ट पे काम करो तो वहां पे भी रिस्क मैनेजमेंट के फैक्टर को कंसिडर करते हो। तो क्यों ना स्टॉक मार्केट भी तो एक बिजनेस ही है, तो उसको भी आपको रिस्क मैनेजमेंट हमेशा कंसिडर करना ही करना है। वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। And thank you, thank you for watching the video.